हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मैं आज आपको 26-25 में mobile से print और scan कैसे करते हैं वो बताता हूँ, ठीक है। तो mobile से print करने के लिए आपको आ, मशीन में ये mobile के ऑप्शन पे जाना पड़ेगा आपको। ये देखिए mobile इस पे, ठीक है, mobile वाले पे जाना पड़ेगा और डायरेक्ट कनेक्शन को सिलेक्ट करना है। बट अभी मैंने डायरेक्ट कनेक्शन को बंद कर रखा है, इनेबल नहीं है, डिसेबल है, तो इसको हमें इनेबल करना पड़ेगा। इसके लिए आपको मशीन के सेटिंग में जाके इसको इनेबल करना पड़ेगा। तो सेटिंग रजिस्ट्रेशन से हम मशीन के अंदर जाएंगे, लॉगिन करेंगे मशीन को, एडमिनिस्ट्रेटर करेंगे। इसके बाद जो आपका पासवर्ड हो, मैंने अभी इसका पासवर्ड वन से लेके सेवन तक डाल रखा है, ठीक है। तो आप डाल दीजिए जो भी आपका पासवर्ड हो, और लॉगिन करके डिवाइस सेटिंग में जाना है। डिवाइस सेटिंग के बाद आपको जाना है, सॉरी प्रेफरेंस में जाना है, ठीक है। तो ये सबसे ऊपर जो ऑप्शन है फर्स्ट प्रेफरेंस में जाइए, उसके बाद नेटवर्क में जाइए, ठीक है। नेटवर्क के बाद आपको सिलेक्ट नीचे, एकदम नीचे जाइए, एकदम नीचे जाना है आपको, लास्ट पेज पे एक ऑप्शन मिलेगा डायरेक्ट कनेक्शन सेटिंग, ठीक है। इस पे जाके आपको इसको ऑन कर देना है, ठीक है। ऑन करके ओके कर दीजिए और क्लोज़ कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद मशीन रीस्टार्ट करने के लिए कहेगी तो आप यस कर दीजिए, मशीन रीस्टार्ट होगी, ठीक है। मशीन अपने आप बंद होके ऑन हो जाएगी। तो आप थोड़ा वेट करिए, अभी मेरी मशीन बंद हो गई थी, अब मेरी मशीन ऑन हो रही है, ठीक है। तो ऑन होने के बाद आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना, वैसे मैंने पहले भी एक दो वीडियो बता रखा है, फिर भी आप इस मॉडल में अच्छे से समझ जाएंगे, ठीक है। तो आप पहले mobile पे जाएंगे, प्ले स्टोर में एक ऐप इंस्टॉल करना है आपको, ऐप के थ्रू आपको करना है, ठीक है। Canon का ऐप है, प्ले स्टोर में जाइए, मैं प्ले स्टोर में जा रहा हूँ, ठीक है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, कुछ छूट गया तो आप फिर से वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। प्ले स्टोर में जाएंगे, यहाँ Canon printer app down search करेंगे तो आपको केवल, वैसे तो कई ऐप दिखाएगा, बट आपको ये वाला डाउनलोड करना है, business app, business Canon app, ये वाला जो है इसी को ही आपको डाउनलोड करना, ठीक है। मैं कर लेता हूँ, अभी मैंने ऑलरेडी पहले डाउनलोड कर रखा है तो मैं केवल ओपन करता हूँ, ठीक है। ओपन करने के बाद ये ओपन हो रहा है। अब आपको मशीन पे चलना है, ठीक है।
इस ऑप्शन को अभी कुछ मत करिए, ठीक है। अब मशीन पे चलेंगे हम, एक मिनट, स्लीप मोड पे चली गई मशीन। स्लीप मोड पे हम ऑन कर देंगे, ठीक है। एनर्जी सेव मोड कह, कुछ लोग एनर्जी सेव मोड कहते हैं, कुछ लोग स्लीप मोड कहते हैं, दोनों बात ही एक है, ठीक है। तो अभी मैं ये mobile वाला जो ऑप्शन आपको दिखाया था उस पर आपको जाना है, ठीक है। अभी मशीन क्या है, तुरंत ऑन हुई है तो सारे ऑप्शन अभी दिखा नहीं रहा है, थोड़ी सा थोड़ा सा हम वेट करेंगे तो ये थोड़ी देर में आपको सारे ऑप्शन जो mobile का, print का, scan का, वो सब दिखाएगा। तो मशीन थोड़ा प्रोसेस इसका स्लो है मशीन का, तो टेंशन ना लीजिए कि ऑप्शन नहीं है, ऑप्शन अभी आ जाएंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे तो आ जाएंगे। देखिए आ गया mobile पोर्टल आ गया, ठीक है। अब इसको आप सेलेक्ट करेंगे mobile पोर्टल को, और scan करने के लिए ये वाला scan फ्रॉम mobile, ठीक है। तो इसको हम करेंगे। आप टच भी यूज़ कर सकते हैं, मैं पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ जो मशीन के साथ आती है, कुछ ऐसा इशू नहीं है, ठीक है। अभी देखिए इनेबल का ऑप्शन आ रहा है, तो हम इसको इनेबल करेंगे, ठीक है। इनेबल होने पे ये आपको आपके अपने mobile पे अब wifi आपको खोलना है, ठीक है। वो इनेबल होने पे ये सेटिंग दिखा रहा है, ठीक है। तो पहले मैं mobile में wifi भी खोल लेता हूँ कि wifi के थ्रू ही आप कर पाएंगे, ब्लूटूथ के थ्रू नहीं कर पाएंगे। तो मैं wifi ऑन करता हूँ, ठीक है। wifi जैसे ही ऑन करेंगे, ये देखिए आ गया सबसे ऊपर डायरेक्ट Canon टेन करके कुछ लिख के आ रहा है, तो आपको यही सिलेक्ट करना, ये उसी का wifi यहाँ कैच कर रहा है, ठीक है। wifi में आपके ये आ गया डायरेक्ट Canon टेन लिख के आ रहा है, ठीक है। इसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। अब ये पासवर्ड मांग रहा है, तो पासवर्ड इसी में ही रहेगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे देख लीजिए ध्यान से, ये देखिए पासवर्ड, देखिए एस एस I D का वो जो नेम है वो दिखा रहा है डायरेक्ट Canon टेन, और नेटवर्क की, ये जो पासवर्ड है नीचे, ये नेटवर्क का, ये आपको कनेक्ट कराने के लिए पासवर्ड लगेगा, ठीक है। आप जितनी बार भी इस ऑप्शन को यूज़ करेंगे उतनी बार आपको ये पासवर्ड जो है चेंज हो जाएगा। आप हर बार ये मत सोचिए कि मैंने एक बार डाल दिया तो ये बार बार बस मुझे पासवर्ड नहीं डालना पड़ेगा। ये ऑप्शन में आपको बार बार पासवर्ड डालना ही पड़ेगा, ठीक है। अब मैंने पासवर्ड डाल दिया है और कनेक्ट करा रहा हूँ, ठीक है। अब मेरी मशीन कनेक्ट हो गई है mobile से, ठीक है। अब मैं कुछ print करने के लिए डॉक्यूमेंट देखता हूँ, कोई फाइल सेलेक्ट कर लेते हैं। तो गैलरी में चले जाइए या जहाँ से भी आपको सिलेक्ट करना है print करने के लिए, वहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी मैं गैलरी में जाता हूँ और एक फ़ाइल को print करके चेक करते हैं।
अभी यहाँ पे पहले एक बार हम ऐड कराएंगे, ठीक है, पहले ऐड करा लें फिर print देते हैं, क्योंकि ऐड के बिना print नहीं आएगा। तो यहाँ जैसे ही जाएंगे, ये सर्च पे जाएंगे और ये ऐड करेंगे, ठीक है। कहीं अगर समझ ना आया हो तो ये देखिए, जैसे ऐड कराएंगे तो ग्रीन हो जाएगा, ठीक है, ग्रीन हो जाएगा और ये ऐड हो गया। अब आपका print आएगा। अब मैं गैलरी में जाता हूँ डायरेक्ट। तो गैलरी में मैंने गैलरी खोल रखी है, ये देखिए ये फ़ोटो है, ठीक है, फ़ोटो है। तो मैं इसको अभी सेलेक्ट करूँगा, शेयर करना है, ठीक है, शेयर करना है आपको, ये ध्यान रखिए, डायरेक्ट print नहीं देना है, शेयर करना है आपको। तो शेयर करने के बाद ये ऑप्शन पूछेगा किससे करना है, तो आप ये जो अपना print का लोगो है इसको टच कर दीजिए। और अगर कोई सेटिंग वगैरह करनी है, डुप्लेक्स निकालना है या ए थ्री साइज़ पेपर है, जो भी आपको करना है यहाँ से चेंज कर सकते हैं। कुछ नहीं करना है तो आप बैक जाइए, ठीक है, ऊपर से बैक चले जाएंगे और सीधा print सेलेक्ट कर देंगे। तो इस तरह से ये देखिए मशीन में प्रोसेस चालू हो गया, लाइट ग्रीन जल गई, मशीन में प्रोसेस चालू हो गया। अब आपका print आराम से आ जाएगा। इस तरह से आप डायरेक्ट व्हाट्सएप पे जो भी डाटा आपका आता है, जो भी फाइल आती है या मेल पे आती है, तो अगर आपकी मशीन नेटवर्क पे नहीं भी है, लैन नहीं लगा है, wifi नहीं अटैच है मशीन में, तब भी आप अपना mobile से print ले सकते हैं या किसी भी mobile से print इस ऐप के थ्रू यूज़ करके सेम प्रोसेस से ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप print निकाल सकते हैं। अब हम होल्ड करेंगे, print आ रहा है मशीन से बाहर, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कि कोई इशू आपको आएगा, फिर भी अगर कुछ इशू आएगा तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। ये देखिए डॉक्यूमेंट ये निकल आया है पेपर, ठीक है, ये आपका। और इस मशीन में कलर फोटोकॉपी नहीं होती है, कलर स्कैनिंग होती है बट फोटोकॉपी कलर नहीं होती है, ठीक है। इस तरह आप print निकाल सकते हैं छब्बीस पच्चीस मॉडल में, ठीक है। mobile से print देने का सेम प्रोसेस है, कोई भी मॉडल हो, ठीक है। अब मैं आपको स्कैनिंग बताता हूँ, ठीक है। स्कैनिंग करने के लिए आपको, जैसे कि मैंने पहले बताया है आपको, स्कैन टू mobile वो यूज़ करना है, ठीक है। इसमें आपकी मशीन तो ऑलरेडी कनेक्टेड है, आपको स्कैन का फोल्डर जो ये बना हुआ है, स्कैन का ऑप्शन, इसको टच करना है, ठीक है। अभी आप डायरेक्ट जैसे मैं टच करता हूँ तो ये एरर आ जाएगा, कंटिन्यू करेगा और ये लिख के आ जाएगा कि मशीन में आपने सेलेक्ट नहीं किया। तो सबसे पहले मैं मशीन को सेलेक्ट करूँगा, ये देखिए स्कैन टू फोल्डर, ठीक है। अब मैं मशीन को कनेक्ट करूँगा, ये देखिए पेपर लगा दिया मैंने ऊपर। आप ऊपर दस दस पाँच पेज जो भी लगाना चाहे लगा सकते हैं, ठीक है। अब मैं कंटिन्यू करूँगा। आपको जो सेटिंग यहाँ से चेंज करनी है वो आप कर सकते हैं और डायरेक्ट स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखिए वन बाय वन जितने भी पेपर आपने रखे होंगे, बीस, पच्चीस, पचास, सौ, तो वो आपके आ जाएंगे, ठीक है। बस आप स्टेपलर वाले पेपर ऊपर मत रखिएगा, नहीं तो पेपर फंसेगा। कोई भी पेपर टेढ़ा भी ना हो, फटे पुराने, जैसे बहुत पुराने पेपर हैं तो वो भी अगर आप ऊपर रखेंगे तो वो भी फंसेंगे। ऊपर वही पेपर रखें जो एकदम सीधे हों, टेढ़े ना हो और साफ़ सुथरे पेज हों। ऐसा ना हो फटे हुए हों और लगा दिया पेपर फंस जाए बीच में, तो ऐसे मत डालिए पेज। वन बाय वन मैंने जितने भी पेज रखे थे देखिए सारे हो गए। डुप्लेक्स भी कर सकते हैं, इसी में आप डुप्लेक्स सेलेक्ट कर देते तो डुप्लेक्स भी scan हो जाता, ठीक है। तो देख लीजिए मेरे पूरे पेपर scan हो गए हैं और वो सेव हो रहे हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ पूरे पेपर मेरे mobile पे शो करने लग जाएगा। इस तरह से आप mobile को यूज़ कर सकते हैं print और scan के लिए, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए मैंने जितने भी पेपर किए हैं, स्लाइड नहीं होगा ये, आप यहीं से एरो से नीचे से आप पूरे पेपर देख सकते हैं। तो इस तरह आप कर सकते हैं print और scan. वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thank you.